Hello guys, what's up, welcome to Architecture Attack. मैं इस चैनल पे आर्किटेक्चर स्टडी और कंस्ट्रक्शन रिलेटेड वीडियोस बनाता हूँ। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर से प्रेस कीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज मैं आपको जो टॉपिक एक्सप्लेन करूँगा वो है Bay window. तो चलिए देखते हैं कि Bay window है क्या। स्टार्ट करेंगे Bay window की डेफिनेशन से। तो ये है these windows project outside the external walls of our room. They may be square, rectangle or polygonal. The projection may start from floor or sill level. These windows admit more light, increase opening area and floor area, providing ventilation and aesthetic. So ये आपको जितना भी है बस एक की प्लान बताऊंगा मैं आपको और समझ आ जाएगा कि इसका मतलब क्या है। इस टाइप के जो विंडोज़ होते हैं उन्हें कहेंगे हम Bay विंडोज़, जो कि ऐसे नॉर्मल सरफेस पे नहीं आएंगे बल्कि वॉल में होगा प्रोजेक्शन। इससे एस्थेटिक अपीयरेंस बढ़ेगा और ये सी लेवल से हो सकते हैं या उससे भी नीचे कम लेवल से, फ्लोर लेवल से भी हो सकते हैं। इन्हें कहते हैं Bay window और ये थोड़ा फ्लोर एरिया भी बढ़ा देते हैं। तो चलिए इसकी प्लान को हम डिटेल में देखेंगे और कुछ डिटेल्स देखेंगे इसकी। तो ये था की प्लान हमने जो देखा, और ये जो लाइन है ये है मेन प्लान इसका। यहाँ पर है 150 मीटर, यहाँ पर है 90, यहाँ यहाँ पर है 150 सेंटीमीटर या 1.5 मीटर एंड यहाँ पर है 90 सेंटीमीटर या 0.9 मीटर, यहाँ पर भी सेम है। तो ये वाली जो डॉटेड लाइन दिख रही है आपको, ये है बिल्डिंग की फेस लाइन, और फेस लाइन से Bay window है जो प्रोजेक्ट होकर बाहर निकली हुई है। तो नॉर्मल जो हमने पिछले भी आ, क्लास में ड्राइंग्स देखी थी, इसमें उसमें डिफरेंस ये है कि वहाँ पर हमने जो है मेश का शटर नहीं दिया था। यहाँ पर शटर्स दो है, एक मेश शटर है, एक नॉर्मल शटर है। मेश शटर इन केसेस में दिया जाता है कि आप नॉर्मल जो शटर है वो ओपन रख सकें और ये क्लोज रखेंगे ताकि अंदर मस्कीटोस या कीड़े वगैरह ना आए। चलिए इसके कुछ टेक्निकल टर्म्स भी देख लेते हैं। ये है ब्रिक वॉल एंड ये है ऊपर प्लास्टर जो हमने बताया है डबल लाइन से। ये वाला जो है ये है फ्रेम एंड ये सारा का सारा फ्रेम है। ये म्यूलियन है और ये जो है स्टाइल है, ये है डबल लाइन, ये है ग्लास, जो कि हम डिटेल में देखेंगे आपको समझ आ जाएगा। आप बस प्लान देखिए और अगर आपको स्क्रीनशॉट्स चाहिए इसके तो आप स्क्रीनशॉट्स भी ले सकते हैं।
बहुत ही सिंपल है। अगर आपने पिछले वीडियोस देखे होंगे, मेरे पिछले वीडियो नहीं, जो पिछला वाला टॉपिक जो मैंने एक्सप्लेन किया था कॉर्नर विंडो का, वो अगर आपको समझ आया तो, या नॉर्मल विंडो का, तो आप ये भी समझ जाएंगे। बस इसकी कुछ प्लान, प्लान थोड़ा सा अलग है इसका। इसकी चलिए अभी हम जो है कुछ चीज़ें देख लेते हैं। ये है ब्रिक वॉल, ये है हिंज, और ये जो अंदर का शटर है वो शटर है मैश शटर, उसमें जाली लगी हुई होगी। और ये वाला जो शटर है ये है ग्लास का। एंड डिटेल हमने जो करी है, एक सी डिटेल एक डी डिटेल, तो चलिए देखते हैं। इस सी वाली डिटेल को अभी देखते हैं। तो डिटेल एट द सी कुछ ऐसा है कि बीच में म्यूलियन है और दो साइड के शटर्स है। ये वाला जो नॉर्मल शटर है एंड ये वाला मैश का शटर है अंदर का। आ, ये वाला म्यूलियन है seventeen to hundred M M thick teakwood mullion, और ये है वुड स्टाइल एंड ये है four M M thick glass. Actually यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक है, यहाँ पर आनी चाहिए ये वाली होती है मैश एंड ये है ग्लास। ये वाली डिटेल देखते हैं अभी, detail at the rate D, ये है detail at the rate D. ये कॉर्नर की ऐसी जो वर्टिकल मेंबर है, यहाँ पर दो शटर्स ऐसे, दो शटर्स ऐसे। ये देखिए हिंज से सपोर्टेड है शटर्स। एंड ये वाला जो है स्टाइल कहेंगे हम इसे। मैं आप बार बार इसीलिए दोहरा रहा हूँ क्योंकि आपको याद हो जाएगा, आपको पता भी होगा तो आपको याद हो जाएगा। ये है स्टाइल, ये है ग्लास और ये है बीडिंग, ये भी है स्टाइल, ये है ग्लास। ये अंदर जो है ये मैश आनी चाहिए, जो कि मैंने ग्लास बता दी है, तो यहाँ पर मैश आनी चाहिए। दो शटर्स आपने देखा होगा, आजकल एल्यूमिनियम विंडोज़ भी जो कुछ कोई भी आ रहे हैं उसमें भी एक शटर एक्स्ट्रा, थ्री रेल का ट्रैक होता है तो एक शटर एक्स्ट्रा मैश के लिए दिया जाता है। वो लगाने से फ़ायदा ये होता है कि रात के टाइम आप जो है विंडो नॉर्मल खोल दो तो आपको हवा जो है आती रहेगी और जो मैश का शटर है वो बंद रहेगा, तो थोड़ी सी प्राइवेसी सिक्योरिटी रहेगी थोड़ी सी, और अंदर जो है मच्छर वच्छर भी नहीं आएंगे। सो आई होप कि आपको आई होप कि आपको Bay window का भी टॉपिक समझ आया होगा। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और आपके अगर फ्रेंड्स हैं तो आप उन्हें भी मेरा चैनल रेकमेंड कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।